नमस्कार, मैं आपका दोस्त शिवम कुमार, केवी स्टूडियो के खास कार्यक्रम दो गज की दूरी मास्क है जरूरी में आप सबों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप लोगों को पता होगा कि कोरोना वायरस एक बार फिर से अपना पूरा दम खम के साथ पूरी दुनिया में अपना पैर पसार रहा है। खास करके ये भारत के हर एक राज्यों में बहुत तेज़ी से फैल रहा है। कोरोना वायरस का जो ये लहर है यह पहले से बहुत ज़्यादा घातक है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक ये जो कोरोना का दूसरा लहर है ये ना सिर्फ घातक है, संक्रामक है, बल्कि यह अपने कई अलग-अलग लक्षण लेकर इस बार आया है। कुछ मरीज होम क्वारंटाइन में भी सही हो रहे हैं, कुछ मरीज अस्पताल जाकर सही हो रहे हैं। तो आइए जानते हैं कोरोना वायरस के वो कौन से खास लक्षण हैं जिनके पता चलने पर हमें तुरंत अस्पताल की ओर दौड़ जाना चाहिए, एक मिनट की भी देरी नहीं करनी चाहिए। सबसे पहला जो है सांस लेने में तकलीफ। सांस लेने में तकलीफ या छाती में दर्द कोरोना का सबसे खतरनाक लक्षण है। ये वायरस हमारे अपर ट्रैक्ट में हेल्दी सेल्स पर हमला करता है, जिसकी वजह से मरीज को सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती है। अगर आपको ये लक्षण दिखता है तो आप देर ना करें, जल्द से जल्द अस्पताल जाएं और अपना चेकअप करवाएं तथा डॉक्टर से परामर्श लें। कोरोना का जो दूसरा सबसे घातक लक्षण है ऑक्सीजन लेवल कम होना। जी हाँ, कोरोना संक्रमित होने पर ऑक्सीजन लेवल बहुत ही कम हो जाता है। तीसरा जो सबसे घातक लक्षण है वो सीने में दर्द, यूं कहें तो छाती में दर्द। जी हाँ, सीने में किसी भी तरह के दर्द को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह कोरोना वायरस का सबसे खतरनाक लक्षण है। अगर किसी भी आदमी को सीने में दर्द हो रहा है, सीने में जलन जैसा महसूस हो रहा है, तो आप देर ना करें, अस्पताल जाएं और अपना चेकअप करवाएं, ज़रूर से ज़रूर चेकअप करवाएं। इसके बाद जो अगला है होठों का नीला होना। जी हाँ, ऑक्सीजन लेवल कम होने पर कई लोगों के होठ और चेहरे नीले पड़ जाते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन जब हमारे शरीर में आपूर्ति नहीं हो पाती है, ब्लड में वो ऑक्सीजन नहीं घुलती है, इस वजह से हमारा शरीर नीला पड़ जाता है। अगर ऐसा लक्षण किन्हीं को है तो वो देर ना करें, अस्पताल ज़रूर से ज़रूर जाएं और अपना ट्रीटमेंट चेकअप करवाएं। अगला जो सबसे घातक लक्षण है बेहोशी आना या फिर यूं कहें तो शरीर का कमज़ोर पड़ जाना। कोरोना वायरस ब्रेन फंक्शन और नर्वस सिस्टम को भी प्रभावित करता है। कई मरीजों को बेचैनी, आलस, इस तरह के लक्षण भी देखने को मिले हैं। कोरोना वायरस के जो एक्सपर्ट हैं उनका कहना है कि अगर आपको बोलने में भी लड़खड़ाहट हो रही है, ये नहीं कि हल्का सा लड़खड़ाहट हो तो उसमें कोई डरने की बात नहीं, लेकिन कुछ ज़्यादा लड़खड़ाहट जब आपको बोलने में भी हो तो आप देर ना करें, अस्पताल जाएं और अपना चेकअप ज़रूर से ज़रूर करवाएं। ये सारे कोरोना के सबसे खतरनाक घातक लक्षण थे। अब जानते हैं एक्सपर्ट्स का क्या कहना है, हम अपना बचाव कैसे कर सकते हैं। तो हेल्थ एक्सपर्ट का कहना है कि आप किसी संक्रमित इंसान से 6 फीट से कम दूरी और 15 मिनट तक संपर्क में रहते हैं तो इस बीमारी की चपेट में आ सकते हैं।
संक्रमित व्यक्ति से दूर रहें और बाहर जाने से पहले मास्क पहनें और आने के बाद हाथों को अच्छे से साफ करें और उस सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले कंटेंट के साथ। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर बढ़िया लगा तो कमेंट में ज़रूर बताएं कैसा लगा वीडियो। और हाँ, जब आपको ज़रूरत हो तभी घर से बाहर निकलें, अन्यथा बिना काम का घर से बाहर ना निकलें। और Facebook page doctor Roshan Kumar को लाइक और फॉलो करें और YouTube channel stars of Begusarai को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।